Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, marketing fundamentals course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about generic strategies by Michael Porter. Guys, marketing में एकेडमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे लोगों का कंट्रीब्यूशन रहा है, उसी में माइकल पोर्टर साहब ने भी कुछ थ्योरीज दी हैं और ये वाली जो थ्योरी है जनरल Strategies की, बेसिकली ये जनरल Strategies इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये वाला फ्रेमवर्क अप्लाई होता है, चाहे हम बात करें सर्विसेज की, मतलब सर्विस वाले बिजनेस के ऊपर भी ये अप्लाई होता है और साथ ही साथ जो हमारे प्रोडक्ट बेस्ड, मैन्युफैक्चरिंग बेस्ड जो हमारे बिजनेसेस होते हैं उनके ऊपर भी ये Strategies या ये थ्योरीज जो है वो अप्लाई होती हैं। फाइन, तो माइकल पोर्टर साहब ने 1985 में अपनी एक किताब में इस थ्योरी को दिया था जो बेसिकली बात करती है कॉम्पिटिटिव एडवांटेज के बारे में। बहुत आसान शब्दों में आपको बताने की कोशिश करूं, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज का सीधा सा मतलब ये होता है कि मैं भी ये पेन बना रहा हूं, आप भी ये पेन बना रहे हो, ठीक है। अब मार्केट में जो है मेरे पेन को आप के पेन के कंपैरिजन में लोग क्यों पसंद करें, ठीक है, लोग मेरे ही पेन को क्यों खरीदें। तो जनरली पोर्टर साहब का कहना था कि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज लेने के बेसिकली दो ही तरीके होते हैं, या तो आप डिफरेंशिएशन कर दो या फिर आप कॉस्ट के साथ खेल लो। मतलब या तो आप ये काम करो कि आप अपने जो प्रोडक्ट है, सर्विस है, उसकी कॉस्ट को कम कर दो, ठीक है। जैसे ये मैं हूं और ये हमारा कॉम्पिटिटर है, दोनों ही सेम टाइप ऑफ जो प्रोडक्ट्स हैं वो लेकर आए हुए हैं, सेम टाइप ऑफ फीचर्स हैं उनके अंदर, सेम टाइप ऑफ एट्रीब्यूट्स हैं, और मैं बेच रहा हूं दस रुपए का और ये बेच रहा है बारह रुपए का। तो जाहिर सी बात है जब एक इंटेलेक्चुअल पर्सन, एक इंटेलेक्चुअल कंज्यूमर मार्केट में जाएगा इन प्रोडक्ट्स को खरीदने, और जब मार्केट में इन प्रोडक्ट्स को खरीदने जाएगा और देखेगा कि भाई सेम टाइप के फीचर्स हैं, सब कुछ सेम चीज़ ही है, तो उसके बाद वो बारह रुपए नहीं देगा बल्कि दस रुपए देगा यहाँ पर, राइट। तो या तो आप कॉस्ट को लोअर कर दो, ठीक है, उससे आपको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिल जाएगा, या फिर आप प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन क्रिएट कर दो कि आपके प्रोडक्ट में ऐसी यूएसपीज हो जो दूसरा ना दे पा रहा हो, वो कुछ भी हो सकती, वो यूएसपी ये भी हो सकता, मतलब एक तरीके से यूएसपी जो है वो आपके अगर ब्रांड बहुत बड़ी हो गई, मतलब ब्रांड नेम बहुत बड़ा हो गया, आपने जबरदस्त ब्रांडिंग कर दी, तो वो भी एक तरीके से यूएसपी ही है, ठीक है। तो आप या तो जबरदस्त डिफरेंशिएशन क्रिएट कर दें या फिर आप कॉस्ट को रिड्यूस कर दें। अब आप बोलोगे कि सर कॉस्ट को हम ही क्यों रिड्यूस कर दें, ये तो कॉम्पिटिटर भी हमारा कर सकता है। अगर हमें पता है पोर्टर के बारे में, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज के बारे में और इस थ्योरी के बारे में, तो अगर मैं एक्स हूं और कॉम्पिटिटर वाई है, अगर मैं दस रुपए रख सकता हूं प्राइस अपने प्रोडक्ट का सर्विस का, तो भाई साहब कॉम्पिटिटर भी तो दस रुपए रख सकता है, वो क्यों बारह में बेचेगा, वो भी अपना प्राइस जो है वो लोअर डाउन कर देगा। तो फिर मैं और ज्यादा उससे ज्यादा लोअर डाउन क्यों करूं, तो ये वाली तो थ्योरी फेल हो जाएगी। ऐसा नहीं है। देखो आपको क्या करना होगा, आपको समझना होगा कि यहां पर जब हम कॉस्ट को लो करने की कोशिश करेंगे तो बहुत सारी चीजें हमें करनी पड़ेंगी। जैसे क्या हो सकता है फॉर एग्जाम्पल कि या तो हम बल्क में प्रोडक्शन करें, या हम बल्क में ऑर्डर्स मंगवाएं, अगर हम कहीं बाहर से ऑर्डर्स मंगवाते हैं अपने प्रोडक्ट के, तो ये सारी चीज़ें जब आप अप्लाई करते हैं तब जाके आपकी कॉस्ट जो है वो रिड्यूस होती है। फाइन, तो there are different ways through which आप अपने जो प्रोडक्ट है उसकी कॉस्ट रिड्यूस करते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप ये बोले कि सर मेरी तो मार्जिन ही खत्म हो जाएगी, नहीं, मार्जिन आपकी खत्म नहीं होगी, क्योंकि मान के चलते हैं आपने प्रोडक्ट बनाया आठ रुपये में और आप उसको बेच रहे हो दस रुपये में। अब मैं आपसे कहूँ इसको आठ रुपये में कर दो, competitive advantage with regards to cost लेने के लिए आप इसको आठ रुपए बोल दो, कहोगे सर मैं तो मर जाऊंगा आठ रुपए अगर मैं इसको कर दूंगा, मैं बेचूंगा क्या फिर, ठीक है, और मेरे प्रॉफिट्स कैसे निकलेंगे क्योंकि मेरे तो मार्जिन बिल्कुल खत्म हो गई। ऐसा नहीं है। देखो फिर आपको क्या तरीका सोचना पड़ेगा कि अभी मैं सौ यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहा हूं तो आठ रुपए का मेरे को पड़ रहा है, जब मैं पाँच सौ यूनिट्स प्रोड्यूस करने लगूंगा तो मेरे को जो है यही प्राइस पड़ेगा छः रुपये में या साढ़े छः रुपये में या सात रुपये में। या मैं कहीं बाहर से ऑर्डर मंगाता हूँ, अभी मैं सौ ऑर्डर्स प्लेस कर रहा हूँ तो मेरे को आठ रुपये में पड़ रहा है, जब मैं पाँच सौ ऑर्डर्स प्लेस करूंगा तो मेरे को साढ़े सात रुपए में या छह रुपए में या सात में पड़ेगा, आठ से कम में पड़ेगा, तो मेरे पास कुछ एडवांटेज हो जाएगा मार्जिन का और वहां से मैं फिर कुछ पैसा बना सकता हूं। अब आप बोलोगे कि सर मेरे पास पैसा नहीं है बाहर से जो ऑर्डर्स है उनको इंक्रीज करने का या क्वांटिटी को इंक्रीज करने का, तो देखो वहां पर तो फिर आपको अरेंजमेंट करना पड़ेगा। अगर आपको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज लेना है और आपको कुछ करना भी ना पड़े और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आपको मिल जाए, अब ये तो थ्योरी लागू नहीं होगी, है ना। तो तरीके बहुत सारे हैं कॉस्ट को रिड्यूस करने के, या तो आप कॉस्ट लीडरशिप कर लें, इसको कॉस्ट लीडरशिप बोला जाता है बेसिकली, या तो आप कॉस्ट लीडरशिप कर लें या फिर आप डिफरेंशिएशन जो है वो क्रिएट कर दें। अब डिफरेंशिएशन में क्या होता है, या तो हमारा प्रोडक्ट की जो यूएसपी है वो बहुत ही ज़बरदस्त हो, ये over the period of time होता है, या फिर आप बहुत सारी जब आर एन डी करके अपने प्रोडक्ट को बनाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कोई Digital Marketing course लेकर आऊँ तो पहले मैं मार्केट में एक महीने दो महीने ना प्रॉपर रिसर्च कर लूँ कि भाई मार्केट में जो अवेलेबल कोर्सेज हैं, जो हॉट कोर्सेज हैं वो क्या है और उनमें क्या कमियां हैं, एक्चुअली कैंडिडेट Digital Marketing में क्या सीखना चाहते हैं, कौन से नए मॉड्यूल सीखना चाहते हैं, किस तरीके से सीखना चाहते हैं। तो अगर मैं उन सब चीज़ों को लेकर आऊँगा तो मैंने डिफरेंशिएशन क्रिएट कर दिया और ज़बरदस्त तरीके से जो मेरा कोर्स है या प्रोडक्ट के सर्विस what ever it is, उसकी डिमांड जो है वो बढ़ जाएगी। तो या तो फिर आप डिफरेंशिएशन के ऊपर जाएं या तो फिर आप कॉस्ट लीडरशिप के ऊपर जाएं। और अगर आपके प्रोडक्ट की या सर्विस की कॉस्ट ऊपर है तो फिर वो जस्टिफाइड होनी चाहिए, हवा में नहीं लगना चाहिए। अगर आपके पास यूएसपीज हैं और आपके पास फीचर्स हैं और उसके बाद आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट ऊपर है तो वो फिर जस्टिफाई होनी चाहिए, मतलब मैच होना चाहिए, वर्थ होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो पोर्टर साहब ने बात करी थी, ये बेसिकली बात करी थी टोटल मार्केट के लिए, मतलब ओवरऑल के लिए, ग्लोबल मार्केट के लिए एक तरीके से जब आप कोई चीज बड़े लेवल पर करना चाहते हो तो उन्होंने दो चीजें बताई थी, कॉस्ट लीडरशिप और डिफरेंशिएशन। उसके बाद उन्होंने बताया निश मार्केट के लिए। देखो जब मैं निश मार्केट की बात करता हूं ना, तो निश मार्केट शब्द दो चीजों को डिफाइन करता है। यहां पर मैं लिख देता हूं आप लोगों के लिए निश मार्केट। निश मार्केट दो तरीकों से होती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि कोई एक पेन बनाने वाली कंपनी है, ठीक है, कोई एक पेन बनाने वाली कंपनी है, वो बॉल पेन भी बनाती है और वो फाउंटेन पेन भी लेट से बनाती है और वो जेल पेन भी बनाती है।
ठीक है, वो जेल पेन भी बना रही और वो पेंसिल्स भी बना रही है। एक कंपनी है जो स्टेशनरी का सामान बनाती है और ये सारी चीजें वो कंपनी कर रही है, ठीक है। और ये वो कर रही है दिल्ली में, मुंबई में, ठीक है, लेट से लखनऊ में, ठीक है, लेट से इलाहाबाद में, लेट से जयपुर में, ठीक है। तो मैंने क्या किया, निश मार्केट में जाने का मतलब ये भी होता है कि आप केवल पेंसिल के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है, आप केवल जेल पेन के ऊपर काम कर रहे हैं, आप केवल फाउंटेन के ऊपर काम कर रहे हैं, आप केवल बॉल पेन के ऊपर काम कर रहे हैं। This is going into niche market. वहीं पर ऐसा भी होता है, निश मार्केट का मतलब यह भी होता है कि आप केवल दिल्ली में प्रोडक्ट्स और सर्विसेज लेकर आ रहे हैं, आप केवल लखनऊ में प्रोडक्ट्स और सर्विसेज लेकर आ रहे हैं, आप केवल जयपुर में प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज लेकर आ रहे हैं। This is again one example of going niche market. तो बात समझ में आ गई, अभी ये क्लियर हो गया कि निश मार्केट का मतलब क्या है। अब निश मार्केट में या तो आप कॉस्ट फोकस हो जाएं, ठीक है, या फिर आप डिफरेंशिएशन फोकस हो जाएं। आप ऐसे प्रोडक्ट को लेकर आएं उस मार्केट के अंदर जिसमें डिफरेंशिएशन हो, या फिर आप ऐसे प्रोडक्ट को लेकर आएं उस मार्केट के अंदर जिसमें आपको कॉस्ट का एडवांटेज मिले, ठीक है। तो प्रोडक्ट के ऊपर आप काम करना शुरू करेंगे, इसकी कॉस्ट मैं ज़्यादा से ज़्यादा कैसे कम करूं, या आप ज्योग्राफिकल एरिया पे काम करना शुरू करेंगे कि अच्छा इसके अंदर ना पंद्रह कॉम्पिटिटर्स हैं और मेरे को हर कॉम्पिटिटर से बेहतर कॉस्ट देनी है, हर कॉम्पिटिटर से बेहतर मेरे को यूएसपी देनी। तो दो ही मुद्दे हैं, या तो मैं प्रोडक्ट को बहुत ज़बरदस्त बना दूं या जो मेरा एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसकी किसी तरीके से मैं कॉस्ट रिड्यूस कर सकूं। तो ये जो कहानी है, ये जो फ्रेमवर्क है, ये जो मॉडल है, ये दिया था पोर्टर साहब ने। देखो, सुनने में, समझने में, पढ़ने में काफ़ी ये सारी चीज़ें किताबी लगती हैं, ऐसा लगता है एमबीए का हम कोर्स कर रहे हैं, पर थोड़ा सा शांति से अगर आप समझने की कोशिश करेंगे और जो एक एक चीज़ बताई गई है उस पर आपको करना क्या है मैं आपको बताऊं। इसके बारे में आपको सोचना है। कोई भी रैंडम बिजनेस अपने दिमाग में ले लो, कोई भी रैंडम, ऐसे मैंने पेन वाले का एग्जाम्पल लिया, इसके केसेस आप बनाने की कोशिश करो कि पेन की कॉस्ट कैसे रिड्यूस हो सकती है। कोई आपके दोस्त, इष्ट मित्र, ठीक है, कोई भी रिश्तेदार, किसी का भी कोई भी बिजनेस हो, ऐसे ही आप सोचो, प्रैक्टिस करो, जरूरी नहीं उसको अप्लाई करने की कोशिश करना, तब आपको समझ में आएगा कि ये फ्रेमवर्क कितने पावरफुल है। उसको बस ऐसे ही हम सोचेंगे, प्रैक्टिस करेंगे कि क्या कॉस्ट वास्तव में रिड्यूस हो सकती है, क्या डिफरेंशिएशन वास्तव में पैदा किया जा सकता है। तो ये जितना प्रैक्टिस करेंगे ना उतना मजा आएगा इन फ्रेमवर्क्स में। वरना आपको क्या लगेगा कि कहानी की तरह है ना, जैसे किताबों में डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स होते हैं ना, वैसे दिया हुआ, इनका कोई प्रैक्टिकल लाइफ में यूज तो है नहीं। यूज है, हर एक फिलोसोफर, हर एक मार्केटर, जो भी ऑथर हैं या जो भी ये लोग हैं, ठीक है, जिन्होंने रिसर्च करी, इन्होंने मार्केटिंग को समझा और उसके बाद मार्केटिंग और मार्केट को दोनों को प्रॉपरली तरीके से समझने के बाद अपने अपने तरीके से कुछ फ्रेमवर्क्स वगैरह दिए। ये सब चीज़ें हमें भी थोड़ी बहुत पता होती हैं इन जनरल। बिल्कुल एक आम बिजनेस ओनर को ना, जो एक जनरल स्टोर की दुकान भी खोल के बैठता है ना, उसको भी ये बात पता होती है कि यार मेरे मोहल्ले में ना पांच दुकानें हैं और अगर मैं सबसे सस्ता दूं ना सामान, या एक सब्जी वाले की मैं बात करूं ना, उसको पता है कि यहां पर भी एक बंदा बेचता है, कि यहां पर भी बेचता है, कि यहां पर भी बेचता है, कि यहां पर भी, उसको पता है मेरे आधे किलोमीटर के रेडियस में पांच सब्जी वाले बेचते हैं, तो उसको भी ये पता है कि अगर मैं धनिया सस्ती दूंगा ना तो लोग मेरे पास आएंगे, अगर मैं आलू एक रुपये सस्ता बेचूंगा ना मेरे पास आएंगे। बट उसे ये फ्रेमवर्क नहीं पता क्योंकि वो इसको स्केल पे नहीं कर पाएगा। आई बिलीव आपको चीज समझ में आ रही होगी, तो थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करें आप, मजा आएगा इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट। देखो ये चीजें डायरेक्टली नहीं अप्लाई होती। आप सोचो सर मैंने तो Facebook Ads आपसे सीखा है, Google Ads सीखा है, चलिए अप्लाई करते हैं इसको, देखते हैं कहां पर अप्लाई होगा। नहीं होगा, डायरेक्टली नहीं अप्लाई होगा, क्योंकि एक बिजनेस केवल Facebook Ads, Google Ads का नहीं होता है। Digital Marketing एक बहुत ही छोटा सा पार्ट है कंप्लीट मार्केटिंग इकोसिस्टम का, बहुत ही छोटा सा पार्ट है, और मार्केटिंग एक बहुत ही छोटा सा पार्ट है कंप्लीट बिजनेस एनवायरनमेंट का, ठीक है। और बिजनेस एनवायरनमेंट भी एक्सटर्नल बहुत सारे एनवायरनमेंट से अफेक्ट करता है, तो बहुत बड़ा इकोसिस्टम है ये ओवरऑल अगर देखा जाए, हर चीज किसी ना किसी तरीके से दूसरी चीजों से रिलेटेड है, राइट। तो गाइज आई बिलीव अभी बहुत सारी चीजें आप लोगों को विद रिगार्ड्स टू फ्रेमवर्क समझ में आ गई होंगी। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.